दोस्तों मैं पहले ही मोबाइल प्रोसेसर, 32-bit, 64-bit, what is RAM, i3, i5, i7, GPU इन सभी के बारे में वीडियोस बना चुका हूँ तो आज हम बात करेंगे cash memory के बारे में तो मेरा नाम है गॉरव, आप देखने टेक्निकल गुरूर जी, चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो में आपको बताता हूँ कि जो giveaway contest है वो भी चल रहा है 14.09.2016 उसकी last date है उसमें एंटर करने के लिए आप नीचे description में जाएए आपको उसका link मिल जाएगा और वहाँ पे जाके आप काफी सारे interesting इनाम जीत सकते हैं दोस्तों ये video एक special request है Mr. Pawan होटी गी और उन्होंने काफी दिनों से हमको कहा था कि हम cash memory के बारे में एक video बनाएं दोस्तों आखिर cash memory होती क्या है देखिए आपके computer में तीन तरह की memory लगी होती है पहला जो हम normal storage उस करते हैं जो आपके hard drive होती है दूसरा जो आपकी RAM होती है और तीसरा cash memory cash memory सबसे fast होती है लेकिन सबसे कम होती है capacity में अब cash memory तीन टाइप की होती है level 1, level 2, level 3 आपका जो processor होता है वो dual core होगा, quad core होगा, octa core होगा वगरा वगरा तो देखिए हर एक core की दो जो memories होती है वो separate होती है level 1 और level 2 level 3 जो cache होती है वो जादा तर ऐसा देखते हैं कि जो बाके सभी जो course है वो सब share करती है आपस में level 1 cache जो होती है वो सबसे तेज होती है वो processor के अंदर ही लगी होती है अंदर ही बनी होती है basically वो storage लेवल 2 cache अंदर भी हो सकती है और या फिर वो processor के नजदीक के दूसरी separate IC पे होगी लेकिन प्रोसेसर और उस IC के बीच में high speed bus होगी जिससे डारेक्टली प्रोसेसर काफी तेज़ी से उसको एकसेस कर पाएगा और level 3 cache एक separate memory होती है जो की RAM से करीब-करीब double speed की होती है लेकिन वो memory सभी course की बीच में shared होती है तो अब आप cache की types तो समझ गए हैं अब हमें जाते हैं कि cache काम में क्यों आती है और मैं आपको एक real life example लेके समझाता हूँ दोस्तों मान लिजी कि आप एक office में काम कर रहे हैं और आप अपनी desk पर कुछ काम कर रहे हैं जो back office है वहाँ पर सारी सारी files रखी हैं जिन पर भी आपको काम करना होता है तो वो तो हो गया है आपकी hard drive जो आपकी desk है वो है आपकी RAM तो जब भी आपको काम करना पड़ता है आप उठके जाते हैं या प्यून का आप कॉल करते हैं और प्यून आपको अंदर से जाके वो files लेके आ जाता है और आपके desk पर रखके अपना काम कर लेते हैं अब आपकी desk जितनी बड़ी होगी आप उतनी ज्यादा files एकसात काम कर पाएंगे तो आप RAM वाल एक्जांपल स चाहे वो stapler हो चाहे वो कोई stamp हो चाहे वो important document हो चाहे वो एक proposal हो तो वो जो drawers है वो है आपकी cash memory इसी तरीके से computer में भी क्या होता है जो आपका CPU है उसको बहुत सारे instructions का use करना पड़ता है उसको बहुत सारे data को read or write करना पड़ता है तो cash memory वो सभी frequently used जिनकी बार-बार जोरत पड़ती रहती है वैसे data को अपने पास stored रखती है अब computer को जब instruction execute करना हो तो वो RAM तक नहीं जाएगा या वो RAM से data fetch नहीं करेगा उससे पहले वो सबसे पहले cache में try करेगा अगर उसको cache में मिल जाता है तो वो process बहुत ज्यादा fast हो जाती है वो वहीं से instruction pick करके उसके execute कर सक तो cache memory बहुत जादा help करती है आपके producer को तेजी से काम करने में लेकिन कभी कभी क्या होता है कि जब एक important चीज़ चाहिए हो और हमने सोचा हो ऐसा कि वो हमारे drawer में होगी या हमारे cache memory में होगी लेकिन अगर वो हमें वहाँ पे ना मिले उस time पे ऐसे में हमें delay का सामना भी कर है तो इसको उनको कहलता है cache latency जदा दर जो प्रोसेसर आपको देखने को मिलते हैं i3 हो i5 हो i7 हो Intel Xeon हो वगर वगर है इन सभी में आपको 2 MB, 3 MB, 6 MB, 8 MB, 12 MB तक के cache मिलती है अब आप सोच रहे हों कि 12 MB तो बहुत ही चोटा size है लेकिन cache memory के लिए वो बहुत बहुत ज्यादा ह जो process से आपके accessing के उसको काफी easy बना देते हैं दोस्तों आप confused हो रहे होंगे कि android phone में जो cache memory होती है वो क्या होती है देखिए जो मैं आपके से अभी तक बात कर रहा था वो तो था प्रोसेसर की cache memory की यह आपके phone में भी मिलता है आपको देखने को लेकिन जो आपको phone के software में दिखाता है cache memory वो एक अलग चीज है वो चीज है जो आपकी कोई भी application या आपके mobile phone ने किसी भी application के तुरू कुछ भी data को temporary आपके phone में save कर रखा है for example आप Google Maps का use करते हैं और आपने अपनी city में जगह जगह पे आपने zoom in zoom out किया हूँ है आपने उनको access किया by locations को तो वो जो locations आपने access की है वो temporarily आपके phone में as a cache file store हो जाती है इसका मतलब है कि जब आप अगली बार वापिस से उसी location पे जाते हैं जब आप थोड़ा जूम करते हैं तो आपको data consume नहीं होता है आपका वो सीधा वहीं से उनको access करके और आपको easily rendering कर देता है तो इसी तरीके से बहुत सार यह लग-लग applications हैं जो अपनी temporary files जिनको आप ज़्यादा ज़्यादा use करते हैं बार बार या जिनको आपनी use किया होता है पहले उन सभी को अपने phone में store रखती हैं जिसकी बदद से आप आगे चलके इनको तेजी से access कर सकते हैं लेकिन कभी-कभी यह memory बहुत ज़्यादा या जो आपकी settings वगर हैं वो सब तो यह जो है यह Android phone में cache के बारे में दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इस video को देखने के बाद में आप cache memory के बारे में अच्छे से जान गए होंगे अब आपको यह देखना है कि जब आप एक नया computer लेते हैं तो आपको उसमें cache कितनी मिल रह किजी अगर आपको कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट करना भूलिएगा और अगर आपने टेक्निकल गुरुजी को भी तो subscribe नहीं किया है तो आप प्लीज इस लाब टन पर क्लिक कर लिजिए चैनल को subscribe कर लिजिए क्योंकि मैं आपके लिए रुसाने सी अभी के लिए इतना ही जैहन्द वंदे मात्रम